नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको उता हूंगा कि कैसे आप अपने शाओमी रेट्मी वाइवान लाइट पर क्रेश प्रोब्लम को सॉल्फ कैसे कर सकते हैं अगर दोस्तों आपको भ दोस्तों अगर आपको जाना है सॉल्फ करना है तो वीडियो को शुरू से लेकर आन तक जरू देखें और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं जिया है तो सब्सक्राइब जरू करें गेरी आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो घ्रेच होने का तो आपको कई बार लगे हैं तरदीट्रीस तरह की होई ढूं राप जियां की में त RICHARD नाहिए तो Gow पर आपको यह आप्लिकेशिंट करते हैं तो उन सबसे प्राब्लेम है आ जाते हैं आपके फ़ोन पर वायर स्वाइरा आज और छिए तो आप अपने साइट एक बर जो चेक करें जबी आप कोई वेबसाइट पर जाके कुछ भी डाउनलोड करने की कोशिश करतें तो इंस्टोल करते वग वाइरस आपके फोन पर आ जाते हैं तो उसके वाज़े से श्राइट फेंट झालोड जाए और वहाज होगो दोस्तो एसको अनिस्टोल कर दें तो उनको हम कहते हैं यह ऐसा कोई भी ऐप्लिकेशन से डिवाइस पर तो आप उनको जो है अनिस्टॉल करें अनिस्टॉल करने से दोस्तों आपका जो फोन है उसमें से इंप्रूफमेंट हो जाएगा ठीक है और आपके जो डिवाइस है उसमें स्टोरेज वयगेला बी चेक करने हैं यहाइज आपका स्टोरेज काफी हो चुका यहाँ फूल हो चुका है था आप को काफी सारा जो स्पेस है वह वापस मिल जाएगा ठीक है लेकिन इतना ही नहीं आपको यह भी चेक करने कि आपकी डिवाइस पर कितना स्टोरेज बचा हुआ है तो आप उपर में देख सकते हैं ठीक है चेक करें आप जोए दोस्तों कुछ यहां पर अप्लिकेशन्स फाइल वगरे को डिलेट करें जोय काफी फूल हो चुका है उसके बाद आपका जो खेश वगर रहे उनको दिलेज करें तो उनको लिग करें तो और बातोर ग्र अगर आपका device software update मांग रहा है तो आपको update करना होगा क्योंकि दोस्तों device software update करने से crashing का जितने भी तरह का problem होते हैं वह solve हो जाते हैं ठीक है तो बस आप यह सारे solution कर सकते crash problem को fix करने के लिए by any chance मान ले आपका जो problem है वह fix ही नहीं हो रहा है ठीक है अभी भी phone crash होते जा रहे होते जा रहे तो दोस्तों आपको factory reset कर देने अपने device को उसके लिए आप जाए about phone पर backup and reset पर click करें और नीचे जाके erase all data पर यानि की factory reset पर click करना है और अपने device को reset कर लेना है ठीक है यह करने के बाद दोस्तों आपका phone पुरा free हो जाएगा औ और आपका crash का issue भी fix हो जाएगा तो आज की इस वीडियो बढ़ो सब बस इतना ही इससे आपका जो problem है वह बिल्कुल solve होगा आप एक बड़ ट्राइज जरूर करके देखे इसके related कोई भी problem कोई भी issue है तो आप हमें बता सकते comment section पर भी thanks for watching